नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
महाराष्ट्र में पंद्रह दिनों तक घर से निकलने पर रोक। महाराष्ट्र में बढ़ते कोरोना संक्रमण के कारण अगले पंद्रह दिनों के लिए संचारबंदी की गई है। इस दौरान बिना जरूरी काम के घरों से निकलने पर पूरी तरह पाबंदी होगी। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने जनता को संबोधित करते हुए कहा कि हम संपूर्ण लॉकडाउन नहीं लगा रहे हैं, लेकिन पूरे प्रदेश में बुधवार की रात आठ बजे से धारा एक सौ चौवालीस लागू कर दी जाएगी। इस दौरान आवश्यक सेवाओं को छोड़कर किसी को भी घर से बाहर निकलने की अनुमति नहीं होगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि बुधवार सुबह सात बजे से जरूरी सेवाओं को छोड़कर सभी चीज़ें बंद रहेंगी। मौसम विभाग की ओर से जारी अनुमान के मुताबिक बुधवार तक मौसम ठीक रहने का अनुमान है। वहीं 15 अप्रैल से मौसम एक बार फिर करवट लेने वाला है। बता दें 18 अप्रैल तक आसमान में बादल छाए रहेंगे। इस दौरान तेज हवाओं के साथ बारिश हो सकती है। अगले 48 घंटे के बीच शहर के अधिकतम तापमान डेढ़ से दो डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी हो सकती है। कोरोना से मची हाहाकार, एक दिन में कोरोना से मृत बावन शवों को जलाया गया। रांची में मोक्ष की राह देख कोविड से मृत बावन शवों का सोमवार की देर रात अंतिम संस्कार किया गया। इसके लिए नामकुम घाघरा स्थित शमशान घाट में विशेष इंतजाम किया गया था। बता दें, रांची के उपायुक्त छवि रंजन खुद रात अढ़ाई बजे तक शमशान घाट पर मौजूद थे और इसकी निगरानी कर रहे थे। स्वास्थ्य सचिव के के सोन ने सभी जिले के उपायुक्त को आदेश दिया है कि कोरोना से संक्रमित मरीजों की मौत के बाद हर हाल में शव का अंतिम संस्कार 24 घंटे के अंदर किया जाए। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने मुख्यमंत्री hemant Soren को पत्र लिख कोरोना के बढ़ते प्रकोप से बचाव के लिए उचित कदम उठाने की मांग की है। बता दें, प्रेषित पत्र में कहा गया है कि महामारी तेजी से फैल रही है। देश भर में झारखंड पांचवें स्थान पर है, जहां संक्रमण दर सबसे अधिक है। सरकार मेडिकल इमरजेंसी घोषित करे। कोरोना से लड़ने के लिए अविलंब मरीजों के लिए बेड की व्यवस्था, ऑक्सीजन, वेंटिलेटर तथा पारा मेडिकल कर्मी और डॉक्टरों की समुचित व्यवस्था करनी चाहिए। उन्होंने सलाह दिया है कि ऐसी परिस्थिति में मुख्यमंत्री को एक सर्वदलीय बैठक बुलानी चाहिए और वेबिनार के माध्यम से जनता से संवाद करना चाहिए। मुंबई हावड़ा मेल से कोडरमा पहुंचे सैकड़ों प्रवासी, सत्रह मिले कोरोना पॉजिटिव। देश भर में कोरोना वायरस संक्रमण की दूसरी लहर के बाद संक्रमितों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। इस बीच महानगरों में कमाने वाले प्रवासी फिर से वापस अपने घर लौट रहे हैं। बता दें, महाराष्ट्र में लॉकडाउन की कड़ी पाबंदियों के बीच मुंबई हावड़ा मेल से सैकड़ों प्रवासी सोमवार को कोडरमा पहुंचे। इसमें सत्रह यात्री कोरोना वायरस संक्रमित मिले, जिन्हें तत्काल आइसोलेशन में भेज दिया गया।
केंद्र सरकार कोरोना खत्म करने के लिए राज्यों को विश्वास में लेकर फैसला करे, hemant Soren. मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा है कि राज्यों के हल्के फुल्के या कुछ राज्यों के कड़े फैसले लेने पर देश से कोरोना खत्म नहीं हो सकता। कोरोना को देश से समाप्त करने के लिए जरूरी है राज्यों को विश्वास में लेते हुए केंद्र सरकार इस विषय पर पहल करे। पूरे देश के लिए एक समान निर्णय लेने पड़ेंगे। केंद्र सरकार को इस दिशा में आगे आना होगा। ये बातें मुख्यमंत्री ने मधुपुर में चुनाव प्रचार के बाद मीडिया से कही। बता दें, सीएम सोरेन ने कहा कि उनकी चिंता विभिन्न राज्यों में शवों के लगातार जलने से ध्वस्त हो रहे शमशान घाटों को देखकर बढ़ी है। अस्पतालों में नहीं होगी ऑक्सीजन की कमी। निजी अस्पतालों में ऑक्सीजन खत्म होने की शिकायत को सरकार ने गंभीरता से लिया है। बता दें, मुख्य रूप से तीन जिलों बोकारो, गिरिडीह और जमशेदपुर के कुछ निजी अस्पतालों की रिपोर्ट आई है कि वहां ऑक्सीजन खत्म हो गया है। इससे कोरोना संक्रमित मरीजों की परेशानी बढ़ी है। मामले पर मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने ऑक्सीजन टास्क फोर्स से पूरी रिपोर्ट ली। उन्होंने बताया गया कि राज्य में ऑक्सीजन की खपत से पंद्रह गुना अधिक उत्पादन हो रहा है। मुख्य सचिव ने तीन जिलों बोकारो, गिरिडीह और जमशेदपुर के उपायुक्त से बात कर निजी अस्पतालों में ऑक्सीजन की उपलब्धता सुनिश्चित कराने का निर्देश दिया। मुख्यमंत्री ने 50 प्रतिशत रोस्टर लागू करने के प्रस्ताव को दी मंजूरी। मुख्यमंत्री hemant Soren ने सचिवालय और सरकारी दफ्तरों में 50 प्रतिशत उपस्थिति के लिए रोस्टर व्यवस्था लागू करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इस संबंध में कार्मिक विभाग की ओर से जल्द आदेश निकाला जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा है कि उनके संज्ञान में यह बात है कि सरकारी पदाधिकारियों और कर्मियों में कोरोना संक्रमण फैला है। इस कारण ही सरकारी दफ्तरों में रोस्टर व्यवस्था लागू करने के प्रस्ताव पर सहमति दी गई है। मरीज की मौत के मामले में स्वास्थ्य मंत्री ने दिए जांच के आदेश। रांची के सदर अस्पताल में हुए हजारीबाग के मरीज की मौत के मामले में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने सिविल सर्जन को जांच के आदेश दिए हैं। स्वास्थ्य मंत्री ने घटना की जांच कर 48 घंटे के अंदर जांच रिपोर्ट सिविल सर्जन रांची से मांगी है कि किन परिस्थितियों में उसकी लापरवाही के कारण उक्त मरीज की मौत हुई है। बता दें, इस घटना के संबंध में प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए मंत्री बन्ना गुप्ता ने मंगलवार को कहा कि कोरोना काल में झारखंड की जनता की सेहत की चिंता उन्हें है, इसलिए उन्हें पिछले बार कोरोना हुआ था, लेकिन इसकी लापरवाह किए बिना आज वह कोरोना मरीजों से मिलने कोरोना वार्ड गए, उनसे मिले, सुख दुख साझा किया। झारखंड में अट्ठाईस नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से एक हज़ार उनचास, पूर्वी सिंहभूम चार सौ चौंतीस, धनबाद एक सौ सत्रह, बोकारो चौरासी, हजारीबाग दो सौ नौ, पश्चिमी सिंहभूम इक्यावन, रामगढ़ इक्यानवे, देवघर पैंतालीस, कोडरमा नब्बे, सरायकेला अठारह, पलामू इक्यावन, गिरिडीह उनचालीस, गढ़वा इकतीस, गुमला तिरपन, खूंटी इकतालीस, गोड्डा चौवन, लातेहार छप्पन, सिमडेगा बयालीस, साहिबगंज उनचास, दुमका अड़सठ, लोहरदगा बयालीस, जामताड़ा पच्चीस, चतरा चौरासी, पाकुड़ से इक्कीस मिले हैं। झारखंड में कोरोना से उनतीस की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या बारह सौ इकसठ है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या सत्रह हज़ार एक सौ पचपन है। बता दें, भारत में नए केस एक लाख पचासी हज़ार एक सौ चार मिले हैं, वहीं बयासी हज़ार दो सौ इकतीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस तेरह लाख साठ हज़ार आठ सौ सड़सठ। झारखंड के पूर्व मंत्री साइमन मरांडी का निधन। झारखंड मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय उपाध्यक्ष और पूर्व मंत्री साइमन मरांडी का सोमवार देर रात निधन हो गया। बता दें, कोलकाता में इलाज के दौरान उनका निधन हुआ। उल्लेखनीय है कि साइमन मरांडी पिछले कुछ दिनों से बीमार चल रहे थे। सोमवार देर रात तबीयत बिगड़ने पर उन्हें कोलकाता के आर एन टैगोर अस्पताल में भर्ती कराया गया। मुख्यमंत्री ने राज्यवासियों को चैत्र नवरात्रि की दी शुभकामनाएँ। मुख्यमंत्री hemant Soren ने चैत्र नवरात्रि के पावन अवसर पर मंगलवार को सभी झारखंड वासियों को शुभकामनाएँ दी है। उन्होंने कहा कि कोरोना के इस संक्रमण काल में राज्यवासी स्वस्थ और सुरक्षित रहे, यही कामना करता हूँ। रामगढ़ में सिविल सर्जन समेत पाँच डॉक्टर संक्रमित। रामगढ़ जिले में सिविल सर्जन समेत पाँच डॉक्टर कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। इन सभी को प्रोटोकॉल के तहत होम क्वारंटाइन में रखा गया है। हालाँकि जिले में टीकाकरण का कार्य तेजी से चलाया जा रहा है। पिछले 24 घंटे में 2460 लोगों को कोरोना का टीका लगाया गया है। राज्य में मेडिकल इमरजेंसी घोषित करे मुख्यमंत्री दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सह सांसद दीपक प्रकाश ने मुख्यमंत्री hemant Soren को पत्र लिखकर कोरोना के बढ़ते प्रकोप से बचाव करने के लिए उचित कदम उठाने की मांग की है। उन्होंने मंगलवार को लिखे गए पत्र में लिखा है कि झारखंड में कोरोना महामारी तेजी से फैल रहा है और देश भर में झारखंड पाँचवें स्थान पर है, जहां संक्रमण दर सबसे अधिक है। वर्तमान समय में यह विकराल रूप ले रहा है। इस समय हम सभी को मिलकर झारखंड की जनता को इस महामारी से बचाना है। अतः झारखंड की जनता राज्य सरकार से अपेक्षा करती है कि संकट की इस घड़ी में सरकार संवेदनशील होकर कोरोना महामारी से लड़ने के लिए उचित कदम उठाए। होम आइसोलेशन में रह रहे व्यक्तियों के लिए एडवाइजरी जारी। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अभियान निदेशक रविशंकर शुक्ला ने होम आइसोलेशन में रह रहे कोरोना संक्रमित व्यक्तियों के लिए मंगलवार को एडवाइजरी जारी किया है। उन्होंने कहा है कि जिन व्यक्तियों में बुखार, खांसी, बदन में दर्द, थकावट, सूंघने की शक्ति खत्म, स्वाद की शक्ति खत्म, सांस लेने में कठिनाई, दस्त, पेट की तकलीफ आदि लक्षण दिखाई देता है या इनमें से कोई भी शिकायत हो तो निबंधित चिकित्सक के मार्गदर्शन में इस प्रकार की दवाओं का सेवन प्रारंभ किया जा सकता है, जिसमें बुखार होने पर एक गोली पैरासीटामोल, विटामिन सी टैबलेट, सेलिन एक गोली दिन में एक बार, डॉक्सीसिलिन एक गोली, जिंक टैबलेट एक गोली सहित अन्य शामिल हैं।
गुमला में आठ स्वास्थ्यकर्मी संक्रमित, ओपीडी सेवा बंद। गुमला जिले के घाघरा ब्लॉक स्थित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के दो चिकित्सक समेत आठ स्वास्थ्यकर्मियों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद प्रखंड मुख्यालय पर हड़कंप मच गया है। इसके बाद घाघरा के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र को मंगलवार को ओपीडी को सैनिटाइज करने के बाद बुधवार तक बंद कर दिया गया है। झारखंड में भयावह मंजर, रघुवर दास। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने कहा कि सदर अस्पताल में आज एक बेटी ने स्वास्थ्य मंत्री से मार्मिक सवाल पूछा, लेकिन इस नकारी सरकार और निकम्मे मुख्यमंत्री मंत्री के पास कोई जवाब नहीं है। दास ने मंगलवार को कहा कि झारखंड में भयावह मंजर है, मुख्यमंत्री थोड़े संवेदनशील बनिए, राजनीति करने के और मौके आएंगे तब कर लीजिएगा। दिन भर केंद्र सरकार को कोसने की बजाय जिस जनता ने चुना है उनकी चिंता कीजिए। उन्होंने कहा कि असंवेदनशील नेतृत्व गैर जिम्मेदार सरकार है। राज्य में हॉस्पिटल में जगह नहीं, टेस्टिंग की व्यवस्था नहीं, इंजेक्शन दवाई नहीं, ऑक्सीजन और वेंटिलेटर नहीं और शमशान कब्रिस्तान में भी लाइन लगी है। राज्य में स्वास्थ्य प्रणाली ध्वस्त, होटल और बैंक्वेट हॉल को आइसोलेशन सेंटर बनाए हाई कोर्ट। राज्य में कोरोना के बढ़ते संक्रमण और स्वास्थ्य सेवाओं की वर्तमान स्थिति पर हाई कोर्ट ने एक बार फिर नाराजगी जताई है और कहा है कि ऐसा प्रतीत होता है कि राज्य की स्वास्थ्य प्रणाली ध्वस्त हो गई है। अस्पताल में बेड नहीं है, बीमारी से मौत बढ़ गई है, एक सप्ताह तक जांच रिपोर्ट नहीं आ रही है। रिम्स जैसे अस्पताल में मात्र तीन आरटीपीसीआर मशीन है। रिम्स में पाँच हज़ार से अधिक सैंपल अभी भी लंबित हैं। सैंपल जांच के लिए भुवनेश्वर भेजा जा रहा है। इससे प्रतीत होता है कि सरकार अभी महामारी और बढ़ने का इंतजार कर रही है। इस स्थिति को बदलना होगा। जल्द ही हालात में काबू नहीं पाया गया तो स्थिति और भयावह हो सकती है। पुलिस कर्मियों के लिए अलग आइसोलेशन सेंटर। रांची में पुलिसकर्मियों के लिए आइसोलेशन सेंटर बनाया जाएगा। इसमें कोरोना संक्रमित पुलिसकर्मियों को रखा जाएगा। विधानसभा के समीप विस्थापितों के लिए बने भवन को आइसोलेशन सेंटर बनाने की तैयारी की जा रही है। इसके अलावा रांची पुलिस की ओर से शहर के आसपास के इलाकों में भी आइसोलेशन सेंटर बनाने की योजना है। इसके लिए कोविड नाइन्टीन मैनेजमेंट टीम का गठन किया गया है। कोरोना संक्रमण को देखते हुए आइसोलेशन सेंटर में पुलिसकर्मी और पदाधिकारी भी प्रतिनियुक्त किए जाएंगे। झारखंड के सभी विभागों में गृह रक्षकों ने संभाली कमान, निजी सुरक्षा गार्ड हटाएं। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren के आदेश के बाद राज्य सरकार के सभी कार्यालयों में सुरक्षा के लिए होमगार्ड की तैनाती की जा रही है। बता दें, सोमवार को सीएम का आदेश जारी होने के बाद मंगलवार को कई कार्यालयों से प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड हटा दिए गए। अपनी मांगों के समर्थन में आंदोलन पर डटे गृह रक्षकों को सरकार ने इस बारे में आश्वासन दिया था। इसके बाद हेमंत सरकार ने होमगार्ड की बहाली के लिए आदेश जारी कर दिया है।